RC education में आपका स्वागत है। तो आज हम इस वीडियो में नागार्जुन की प्रसिद्ध कविता कालिदास, तो इस कविता का भावार्थ समझेंगे। तो कविता को समझने से पहले हम इस कविता को एक बार पढ़ लेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। कालिदास सच सच बतलाना, इंदुमती के मृत्यु शोक से अज रोया या तुम रोए थे। कालिदास सच सच बतलाना, शिव जी की तीसरी आंख से निकली हुई महाज्वाला में ध्रुत मिश्र सुख समेधा सम कामदेव जब भस्म हो गया, रति का क्रंदन सुन आंसू से तुमने ही तो दग धोए थे। कालिदास सच सच बतलाना, रति रोई या तुम रोए थे। वर्ष ऋतु की स्निग्ध भूमिका, प्रथम दिवस आषाढ़ मास का, देख गगन में श्याम धन घटा, विधुर यक्ष का मन जब उछटा, खड़े खड़े तब हाथ जोड़कर चित्रकूट से सुभव शिखर पर उस बेचारे ने भेजा था जिनके ही द्वारा संदेशा। उन पुष्करावर्त मेघ का साथी बनकर उड़ने वाले कालिदास सच सच बतलाना, पर पीड़ा से पूर पूर हो, थक थक कर और चूर चूर हो। अमल धवल गिरि के शिखरों पर प्रियवर तुम कब तक सोए थे, रोया यक्ष के तुम रोए थे। कालिदास सच सच बतलाना। तो अब हम इस कविता का भावार्थ देखेंगे कि नागार्जुन की यह कविता छोटी होते हुए भी शिल्प दृष्टि से महत्वपूर्ण है। इसमें कवि ने कविता की रचना प्रक्रिया पर प्रकाश डाला है। इसमें नागार्जुन बताते हैं कि कवि अपनी रचनाओं में दुख, व्यथा, पीड़ा आदि का चित्रण करते हैं, परंतु उसके लिए स्वयं वेदना और पीड़ा से गुजरना पड़ता है। कवि एक प्रकार से परकाया प्रवेश करता है। जब जब कोई विरहणी नारी विलाप करती है, दूसरे शब्द में कहा जाए तो कवि उसके मनोभाव को धारण करता है। यहाँ कवि संस्कृत के महाकवि कालिदास के माध्यम से कविता की रचना प्रक्रिया की बात करते हैं कि कवि जब अपने काव्य में किसी की विरह व्यथा का चित्रण करता है, तब उसी उस कविता की विरह व्यथा को आत्मसात करना पड़ता है। यानी कि हमें उस पीड़ा को अपने अंदर समा लेना पड़ता है ताकि हम उस पीड़ा को अनुभव करें और और उस पीड़ा को हम अनुभव कर सकें। प्रस्तुत कविता में नागार्जुन जी ने कालिदास के तीन महाकाव्यों का संदर्भ देते हुए इस बात को समझाने का प्रयत्न करते हैं कि ये तीन महाकाव्य विरह व्यथा से पूर्ण है, परिपूर्ण है। हमें पहला प्रसंग रघुवंश का देखने को मिलता है, दूसरा कुमार संभव और तीसरा मेघदूत से। तो कविता की शिल्पगत विशेषता यह है कि तीन काव्यों के लिए कवि ने तीन छोटे छोटे परिच्छेद लिखे हैं और यह परिच्छेद क्रमशः बड़े होते गए हैं। प्रथम परिच्छेद चार पंक्तियों का, दूसरा परिच्छेद आठ पंक्तियों का और तीसरा परिच्छेद सत्रह पंक्तियों का है। प्रथम परिच्छेद में कवि कहते हैं कि कालिदास सच सच बतलाना कि जब रानी इंदुमती का निधन हुआ, तब उसकी मृत्यु पर शोक से विहल होकर रघुकुल के राजा विलाप करते हैं, या यह विलाप राज अज का है या यह तुम्हारा है। ऐसा प्रतीत होता है कि वह राजा अज नहीं बल्कि कालिदास तुम रोए थे या तुम स्वयं रोए थे। दूसरा परिच्छेद कवि ने कुमार संभव से लिया गया है, जो कि असुर तारकासुर का वध करने के लिए शिवजी के पुत्र की जरूरत थी और सती की मृत्यु के बाद शिवजी ने तो वैराग्य धारण कर लिया था। अतः शिवजी ने अतः शिवजी में पार्वती के प्रति काम भावना जागृत करने का कार्य कामदेव को सौंपा जाता है। शिवजी की तपस्या भंग होती है, तब वे पार्वती के प्रति अनुरुक्त हो जाते हैं। तदुपरांत शिवजी यह समझते हैं कि यह कार्य कामदेव का है, अतः उनकी तीसरी आंख से जो महाज्वाला है वो फूटती है और जिस प्रकार घी परिपूर्ण सूखी समिधा भर भर कर जल उठती है तो उसमें उसी प्रकार कामदेव भी जलकर भस्म हो गए हो जाते हैं। तब कामदेव के विरह में कामदेव की पत्नी रति फूट फूट कर करुणा विलाप करती है। रति का यह विलाप लोगों के लक्ष्य को हिला देता है। ये हे कालिदास, सच सच बतलाना, तब क्या रति के साथ तुमने अपनी आंखों को नहीं भिगोया था? तीसरा परिच्छेद हमें मेघदूत से मिलता है कि मेघदूत कालिदास का विरह काव्य है। इस परिच्छेद में एक यक्ष अपनी प्रियतमा को बहुत चाहता था। वह प्रियतमा को प्रेम में वह इतना डूब जाता है कि वह अपने स्वामी धन के देवता कुबेर की सेवा में चूक हो जाती है।
उस समय कुबेर अपना अपना अपमान सहन नहीं कर पाते और यक्ष को एक वर्ष पृथ्वी पर रहने का अभिशाप दे देते हैं। यक्ष पृथ्वी पर आते हैं, परंतु जब वर्षा ऋतु का प्रारंभ होता है तब वह अपने मन पर काबू नहीं रख पाते और आषाढ़ महीने के पहले दिन जब वह घने काले बादलों को देखता है तब उसका हृदय विरह से व्याकुल हो जाता है। वे अपने दोनों हाथ जोड़कर चित्रकूट पर्वत से मेघ यानी कि जो बादल है उसको अपना दूत बनाने के लिए कहते हैं कि हे मित्र, तुम मेरा संदेशा मेरी प्रियतमा तक पहुंचा दो। उन पुष्करावर्ती मेघों द्वारा यक्ष अपनी प्रियतमा को संदेश भेजते हैं। उस समय यक्ष अपनी प्रियतमा के विरह में आठ आठ आंसू रोता था। हे कालिदास, तुम सच सच बतलाना, उस यक्ष की पीड़ा में पूर पूर होकर थक थक कर और चूर चूर होकर उन अमल धवल गिरि शिखरों पर यक्ष रोए थे अथवा तुम नहीं रोए थे? हे कालिदास, यह आंसू यक्ष के नहीं बल्कि तुम्हारे थे। तो ये थी कालिदास की कविता और उसका भावार्थ। तो मुझे आशा है कि आपको कविता समझ में आई होगी। तो हमारे इस चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए।